हुआ है है अब इवन स्वागत आज के इस बीडियो के अंदर दोस्तों आज के इस बीडियो के अंदर आप लोग कभर करने वाले हैं कलाश त्यंत बूर्ड एक्जाम के लिए संस्कृत में मौस्ट पीविए सब्चेक्टिव कोश्यन जो आने वाले मैटरिक एक्जाम के कर दीजेगा और फ्रेंस बेल आइकन के बगल में अल लिखा होगा अल पर क्लिक कर दीजेगा ताकि जब भी हम कोई वीडियो लेकर आएंगे तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले और शी तरह का बहुत तरह अब्जेक्टिव सब्जेक्टिव करना चाहते हैं तो ह हमारे वेबसाइट का लिंक है www.statyb.in इस पर जाके आप बिलकुल फिरी प्रेटी सेट कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए पहला कोशन क्या है आपका कि महान लोग संसारूपी सागर को कैसे पार कर सकते हैं तो क्या दिया गया है कि महान लोग अप अपने नाम को छोड़ कर उस दीब सरेश्ट प्रूस याण ब्रह्मा को पराप्त कर लिते हैं एसे क्या होता है को फ्रेज स्वेता सर्व उपनिसाद में ज्यानी लोग और अज्यानी में अंतर असपश्ट करते हुए महर सिब्यास कहते हैं कि अज्यानी लोग अंधिकार उरूप है ना और महान लोग इससे समझ कर क्या करते हैं मिर्तियू को पार कर जाते हैं क्योंकि संसारूपी-स्वागर को पार करने का इससे बढ़ कर कोई अन Dartah नहीं है इसलिए mahar लोग संसार रुपी सागर को पार कर जाते हैं अगला कोश्चन है कि दामोदर गुप्त ने पठना के संबंध में क्या लिखा है बहुत निचूर कोश्चन है फ्रेंज उसमें है न जो आने वाले बोर्ड एक्जाम के लिए काफी महत्पून होने वाला है बहुत बारे संबंध में लिखा है कि प्राचिन भारतिय नगरों में अग्रणी पठना गंगा के किनारे बसी बिचित्र महानगर है क्या है बसी बिचित्र महानगर है और प्रिथवी का तीलक बिद्वानों की निवास अस्थली पठना नाम का क्या है महान नगर स्वर्ग से भी क्या है स नामुदर गुप्त नाम कभी ने स्वलिखित कुट नमी तड़नी काभ में पठना के संब्ध में लिखाएगी प्राचिन भारती नगरों में हैं अग्रनी पठना गंग्या किनारे बसी एक बिचितर महानगर है कौन पठना एक महानगर है और वही प्रिथ्वी का तिलग अस्थली पठना नाम का महानगर स्वर्ग से भी सुंदर अस्थान है अगला क्वेश्चन काफी इंप्रेंटी भी है कि चंद्रगुप्त मौर्ज के काल में पाटली पुत्र की रक्षा विवस्था कैसी थी चंद्रगुप्त मौर्ज के काल में पाटली पुत्र की रक्षा विवस्था कैसी थी तो फ्रेंच कैसी थी कि पाटली पूत्र प्राचिन काल से ही अपनी बैभव प्रंप्रा के लिए विख्यात रही है वह विद्यसी यात्रियों ने अपने अस्मरनों में यहां की अनेक उत्क्रिष्ट संपर्दाओं का वर्णन किया है और वही मेगा अस् संपर्दाओं के लोगों के लिए पठना क्यों महत पूर्ण है सीख संपरदाय जैसे सीख जाती है फ्रेंड वो संपरदाय सीख धर्म संपरदाय के लिए लोगों के लिए पटना क्यों परसीद है क्योंकि फ्रेंड गुरू अर्जुन देव पटना सीटी में जन्म लिये हैं कौन गुरू अर्जुन देव क्योंकि पटना सीटी में सीख ध वहारा भी वहीं है इसलिए इस पवित्र अस्ठल का सीख संपरदाय में बहुत जाएदा महत्तो है अगला कोशन है कि अलस कथा क्या संदेश हैالस कथा मतलब कि आलस की कथा जैसे क्या होता है कि हम लोग खाते है और सो जाते है इसका बहुत जाएदा आलस और इन पढ़ना चाहिए लास का अथा का क्या संदेश है कि आलस एक महंद रोग है आलस आलशी का सहायक प्राया कोई भी नहीं होता है जीवन में विकास के लिए बैक्ति का कर्मट होना आवसेक है, बहुत ज़रा कर्मट होना, सुड्योल होना आवसेक है, फूर्तिला होना आवसेक है, आलस शरीर में रहने वाला महान सतुर है, इसी अपना परिवार का और समाज का बिनास अवस ही होता है, यदि जीवन में विक वाघ्याज की इक्षा रखते हैं तब आलस त्याग कर उध्यम को क्या को फृवरीत कर देता है् अगला क्वेशन है क्या है कि आलस गफा अलस शलह में आग लगाने पर क्या वाधाइग कि अ क्रणे अलस शलह में आग लगाने पर क्या हुआ था क्योंकि फ्रेंट्स आलास सला में आग लगने पर लगे आग को बढ़ते देखकर सभी धूरत लोग क्या कि भाग गए इसके बाद कुछ आलची लोग भी भाग गए है ना यानि मन लिजे कहता है ने कहीं पर कि आलास कहीं पर यहां से भागना नहीं चाहिए उसको उसको यहन क्या करना चाहिए बुताना चाहिए यहनी बुजाना चाहिए और यहनी क्या भाग जाना नहीं चाहिए ना तो इसका मतलब क्या कि आलस नहीं करना चाहिए अगला कोश्चन है पटना के मुख दर्शनी अस्थलों का नाम लिखे पटना के किनारे बसा हुआ है पटना के में गांदिश चेतु नामक पूल संगराला है उचनियाला है सचीवाला है गोलगार तारा मंदल जाबी कुद्यान मौर्ज कालिक अवसेश महाबीर मंदीर गुरु गोबिन सिंग का जन्मस्थान गुरुद्वारा आदी दर्सनियस्थल है जैसे क्या होता है कि हम लोग यह चुट्टी के बक्त में जाते हैं जैसे क्या होता है कि तरा मंडल जाते हैं गोलगार जाते हैं जैवी कुद्यान जाते हैं महावीर मंदर मंदिर जाते हैं गुरु गोबिन सिंग का जन्मस्थान जाते हैं तो यह सब क्या एक दर्सनियस्थल और जिसमें क्या होता है सभी यानि देखने के ख्याल जे विद्यसी आदमी सब भी आते हैं जैसे हमारे हमारे देश के तो आते ही है जाते ही है लेकिन क्या होता है विद्यसी प्रियतक भी आते हैं उसी को क्या बोल सकते हैं दर्शनी अस्थल है वह यह न पटना की मुख दर् तो देखिए भगवान बुध ने पटना के सम्मद में कहा था कि यागों पाटलिक ग्राम यानि भाविस में महानगर होगा किन्तो आपसी जगरा आग लगी और बाड के भाय से क्या है सदैव प्रीत रहेगा पाटलिक ग्राम भाविस में महानगर हो जाएगा बहुत पहले भाविस्वानी कर दिया था किन्तो आपसी जगरा आग लगी और बाड के भाय से सदैव प्रीत रहेगा प्राचिन गरंतों मेंक पठना के कौन-कौन मिलते हैं क्या है पूसफपूर या कुसम१र पाया गया है कि्या पाया गया है कि भारत के ब्याराज के पटना जीले में इस्थित एक अप्पूरी이고 फ्रेंट बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट और अगला कोषण ने ती होगा और प्राचिन नाम क्या है कि चंद्रगुप्त मौर्जकाल में पाठले पूद्र की रक्षा ववस्था अपनी बैभाय परंपरा के लिए विध्यात रही है वहीं विद्यस्य यात्रों के लिए क्या दिया गिया है सहस्मरणों में यहां के अन्यक उत्क्रीष्ट संपर्दाओं का वर्णन किया है में एक अस्थिनी ने लिखा है कि चंद्रगुप्त मौर्जकाल में यहां की सोभाव रक्षा व्यवस्था बहुत ज़्यादा उत्क्रीष्ट था मतलब क्या था कि आपका कर सकता पूझ जैद चेखर ने कहां पे असोक काल में यहां बड़े-बड़े कभी व्याकरन भासकर परिक्षीत हुए हैं आज पाटली पूतर नगर पठना के नाम से जाना जाता है कौन पाटली पूतर नगर वहां संगराला है गोल घर जाबी कुद्यान इत्यान इत्यादी बहुत ज़्यादा इस प्रकार पाटली पूतर प्राचिन काल से ही आज तक करते हैं और इसका संक्लित रूप संगरालाय में देखने योग मिलता है बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है इस सब कुष्टन फ्रेंस है ना उमीद करते हैं यादी वीडियो अच्छा लगा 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 तो फ्रें प्रेंड में भी सेर कर दीजेगा मिलते हैं फ्रेंट वीडियो में थैंक्यू फ्रेंड